हेलो स्टूडेंट्स, आइए NMR स्पेक्ट्रोस्कोपी पार्ट थ्री में एनएमआर के बारे में कुछ और चीज़ें अपने सिलेबस में जो मेंशन है उनके बारे में कुछ और जानें। इसमें हम पढ़ेंगे विभिन्न प्रकार के संकेतों के बारे में, number of signals के बारे में, संकेतों की संख्या के बारे में कुछ और बातें। उसके लिए जानते हैं, चलिए Prochiral कार्बन, Prochiral कार्बन किसे कहते हैं और उससे जुड़े हुए जो हाइड्रोजन्स होंगे वो कितने एनएमआर संकेत प्रदान करेंगे। स्क्रीन पे आप देख रहे हैं Prochiral कार्बन, जिसमें ऐसा कार्बन है जो जिसमें तीन अलग-अलग प्रकार के समूह जुड़े हुए हों। जैसे कि इस उदाहरण में देखें सी एच थ्री, एच और बी आर. इस कायरल कार्बन में, इस Prochiral कार्बन में केवल तीन प्रकार के समूह जुड़े हुए हैं, इसीलिए यह कायरल न होकर इसे कहा जाएगा Prochiral कार्बन। प्रो यानी पहले और कायरल यानी असममित कार्बन या कायरल कार्बन, जो आप जानते ही हैं। तो कायरल बनने से जो पहले वाली स्थिति होती है उस स्थिति में अगर वो कार्बन है तो उसे कहते हैं Prochiral कार्बन। Prochiral कार्बन में जो एक समान हाइड्रोजन या एक समान ग्रुप है उनको अगर किसी अन्य ग्रुप जेड के द्वारा रिप्लेस कर दिया जाता है तो हमें कायरल कार्बन प्राप्त होते हैं। देखिए कि अगर हमने इन हाइड्रोजन्स को, जिन्हें कि enantiotopic हाइड्रोजन कहा जाता है, उनको अगर हमने किसी अन्य समूह जेड के द्वारा रिप्लेस कर दिया, एक बार इस तरफ का हाइड्रोजन, एक बार उस तरफ का हाइड्रोजन अगर हटाया तो आप देखें ये हमें इनैंशियोमर या एसिमेट्रिक कार्बन मिले और इनैंशियोमर मिले क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के प्रतिबिंब रूप हैं। अब ये जो पहले ये जो सी एच था वो वाला कार्बन अब वो कायरल कार्बन में परिवर्तित हो गया है, इसीलिए इसका नाम Prochiral पहले था। एक और चीज़ जो नोट करने वाली है वो ये है कि Prochiral कार्बन से जुड़े हुए जो हाइड्रोजन्स हैं उन्हें यहाँ पर enantiotopic हाइड्रोजन कहा गया है, क्योंकि इस Prochiral कार्बन के कायरल कार्बन में परिवर्तित होने के पश्चात जो मॉलिक्यूल्स हमें मिले वो एक दूसरे के मिरर इमेजेस या इनैंशियोमर्स हैं, इसलिए इन हाइड्रोजन को जो कि Prochiral कार्बन से जुड़े हुए थे उन्हें enantiotopic हाइड्रोजन कहा जाता है। अब आप देखें कि जो enantiotopic हाइड्रोजन्स हैं वो एनएमआर में एक ही सिग्नल प्रदान करेंगे या पीएमआर में वो एक ही सिग्नल प्रदान करेंगे। पीएमआर क्यों? क्योंकि जो यहाँ पर जिस नाभिक का हम एनएमआर पढ़ रहे हैं वो है हाइड्रोजन और उस हाइड्रोजन का जो नाभिक है वो है प्रोटॉन, तो इसलिए हम एनएमआर की जगह यहाँ पर पीएमआर शब्द का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक और चीज़ देखें कि जो यदि जो जिस मॉलिक्यूल में Prochiral कार्बन उपस्थित है उसमें यदि एक और कायरल पहले से उपस्थित हो तो ऐसी स्थिति में उस हाइड्रोजन को हम जो यहाँ पर जिन्हें हम enantiotopic हाइड्रोजन कह रहे हैं उन हाइड्रोजन्स को हम diastereotopic हाइड्रोजन कहेंगे। वो भी एक ही एनएमआर संकेत प्रदान करेंगे, परंतु उन हाइड्रोजन्स को रिप्लेस करने के बाद हमें जो ऑप्टिकल आइसोमर प्राप्त होंगे वो इनैंशियोमर न होकर diastereotopic डायस्टीरियोमर्स होंगे। अब डायस्टीरियोमर्स क्या होते हैं? डायस्टीरियोमर्स होते हैं वो ऑप्टिकल आइसोमर्स जो एक दूसरे के प्रतिबिंब रूप न हो, ऑप्टिकल आइसोमर्स हों परंतु प्रतिबिंब रूप न हो, तो उन्हें हम डायस्टीरियोमर्स कहते हैं। अब डायस्टीरियोमर्स जो हैं वो कब प्राप्त होते हैं? डायस्टीरियोआइसोमर्स तब प्राप्त होते हैं जब यौगिक में पहले से डायस्टीरियोमर्स तब प्राप्त होते हैं जब यौगिक में एक से अधिक कायरल कार्बन हो तो उन्हें हम डायस्टीरियोमर्स उनसे हम प्राप्त कर सकते हैं। आप देखिए किस प्रकार से, ये देखिए आपके स्क्रीन पे एग्जांपल है diastereotopic हाइड्रोजन का, क्योंकि ये जो diastereotopic हाइड्रोजन है वो उस कायरल कार्बन उस Prochiral कार्बन से जुड़ा हुआ है जिसमें जिस मॉलिक्यूल में पहले से ही एक और कायरल कार्बन उपस्थित हो, तो उससे जुड़ा हुआ है, इसलिए इसको हम कहेंगे Prochiral कार्बन और इन हाइड्रोजन्स को कहेंगे हम diastereotopic हाइड्रोजन। तो Prochiral क्यों कहेंगे ये देख लीजिए, क्योंकि Prochiral इसलिए कहेंगे क्योंकि इसमें दो समूह एक समान हैं और कुल मिला के तीन भिन्न भिन्न समूह इस कार्बन से जुड़े हुए हैं, एक सी एच थ्री, दूसरा हाइड्रोजन और तीसरा C H O H C H three. तो तीन प्रकार के हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, ये कार्बन, तीन प्रकार के समूह जुड़े हुए हैं, ये कार्बन कहलाएगा Prochiral कार्बन, परंतु इसके हाइड्रोजन्स कहलाएंगे diastereotopic हाइड्रोजन, क्योंकि जिस मॉलिक्यूल में ये Prochiral कार्बन है उसमें पहले से ही एक और कायरल कार्बन उपस्थित है, एक कम से कम, एक से अधिक भी हो सकते हैं। जैसा कि एग्जांपल आप नीचे देखें कि यहाँ पर यह है C H three C H C L, ये जो रेड कलर का कार्बन है ये कायरल कार्बन है। क्यों? क्योंकि इसमें चार समूह जुड़े हुए हैं। देखिए कौन कौन से चार, एक H, एक सी एल, एक सी एच थ्री और चौथा C H two C L. तो ये कायरल कार्बन है। इस कायरल कार्बन की उपस्थिति में एक Prochiral कार्बन भी इस मॉलिक्यूल में है, तो उस Prochiral कार्बन को आ, से जुड़े हुए जो हाइड्रोजन्स हैं उन्हें कहेंगे हम diastereotopic हाइड्रोजन्स, क्योंकि ये Prochiral कार्बन उस मॉलिक्यूल में है जिसमें पहले से ही एक कम से कम कायरल कार्बन उपस्थित है। तो ये हाइड्रोजन्स भी हुए diastereotopic हाइड्रोजन्स। अब देखते हैं कि क्यों इनको कहा जाता है इस प्रकार से। देखिए इन जो प्रो इन Prochiral कार्बन से जो दो अलग अलग diastereotopic हाइड्रोजन्स जुड़े हुए हैं उनको अगर हम किसी अन्य समूह Z के द्वारा रिप्लेस करते हैं तो हमें जो दो मॉलिक्यूल्स मिलेंगे वो ऑप्टिकल आइसोमर्स तो होंगे, लेकिन वो एक दूसरे के प्रतिबिंब रूप नहीं होंगे। इसलिए यहाँ मिरर बनाई गई है और उसके ऊपर क्रॉस का निशान डाला गया है।
ये एक दूसरे के प्रतिबिंब रूप नहीं है। ये एक दूसरे के प्रतिबिंब रूप क्यों नहीं है आप देखिए, क्योंकि यहाँ देखिए, यहाँ Z और Z ये मिरर इमेज, ये O H और H, तो ये एक दूसरे के मिरर इमेज लग रहे होंगे। लेकिन ऊपर वाला हिस्सा अगर आप देखें तो उसमें जो कायरल कार्बन है उसमें OH और OH एक ही दिशा में है, मिरर के सन, के सापेक्ष वो एक दूसरे के मिरर इमेज नहीं है ऊपर वाले कार्बन। तो कुल मिला के ये जो पूरा मॉलिक्यूल है वो एक दूसरे के मिरर इमेज नहीं है। यानी डायस्टीरियोआइसोमर्स वो ऑप्टिकल आइसोमर्स, इनका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है, ये एक दूसरे के आइसोमर्स हैं, सारे समूह वो एक जैसे हैं, लेकिन एक दूसरे के ये मिरर इमेज इसलिए नहीं है ऑप्टिकल आइसोमर होते हुए भी, क्योंकि इसमें एक से अधिक कायरल एटम्स हैं और वो ऊपर वाला हिस्सा एक दूसरे का मिरर इमेज नहीं है। तो डायस्टेरियो आइसोटॉपिक डायस्टेरियोमर्स वो ऑप्टिकल आइसोमर्स हैं जो कि ऑप्टिकल आइसोमर होते हुए भी एक दूसरे के मिरर इमेज नहीं है। तो डायस्टेरियो आइसोटॉपिक हाइड्रोजन्स, ये जो हाइड्रोजन्स हैं जो Prochiral कार्बन से जुड़े हुए हैं जो कि डायस्टेरियो आइसोमर देता है, तो ये हाइड्रोजन्स जो हैं जो डायस्टेरियो आइसोटॉपिक हाइड्रोजन कहलाएंगे वो एक ही NMR संकेत देंगे NMR में या PMR में। number of signals को आगे बढ़ते हुए हम देखते हैं एक, एक और एग्जांपल अपने स्क्रीन पे देखिए कि आ, कोई भी हाइड्रोजन अगर किसी मॉलिक्यूल में हो, अगर वो उसका रासायनिक वातावरण अलग-अलग है या वो खुद ही एक दूसरे से रासायनिक रूप से अलग-अलग है, उनका स्टीरियोकेमिकल एनवायरनमेंट जो है वो एक दूसरे से भिन्न है, तो ऐसी स्थिति में भी वो प्रोटॉन्स एक दूसरे से अलग कहलाएंगे और जैसे ही वो एक दूसरे से अलग कहलाएंगे तो वो NMR अलग-अलग NMR संकेत देंगे। आइए इस चीज़ को समझने के लिए हम इस एग्जाम्पल को देखते हैं। यहाँ आप देखिए जो मूल मॉलिक्यूल है वो है C H three, C H, C H C L, C H two O H, C H three, C H C L, C H two O H, यानी एक दो तीन, तीन कार्बन का बना हुआ ये मॉलिक्यूल है। ये उसका आ, इसका सॉ हॉर्स फार्मूला है जो जिसका स्टैगर्ड रूप दिखाया गया है। अब स्टैगर्ड रूप क्यों दिखाया गया है? स्टैगर्ड रूप इसलिए दिखाया गया है क्योंकि स्टैगर्ड रूप ही, स्टैगर्ड संरूपण ही या अंतरित संरूपण ही सबसे ज़्यादा स्टेबल संरूपण होता है। ये इसका flying wedge sorry Newman sawhorse formula है और ये इसका न्यूमैन प्रोजेक्शन फार्मूला है। न्यूमैन प्रोजेक्शन फार्मूला में ये थोड़ी सी बात और भी क्लियर हो जाती है। आप देखिए कि ये सी सी एच थ्री, ये रहा सी एच थ्री, ये वाला जो कार्बन है वो यहाँ इस बिंदु से दिखाया गया है और पिछला वाला कार्बन जो है इस बड़े गोलाकार से दिखाया गया है। पिछले वाले कार्बन में एक नीले रंग का एच है और एक लाल रंग का एच है। ये देखिए पिछले वाले कार्बन जो बड़ा गोलाकार से दिखाया गया है उसमें एक नीला एक लाल रंग का एच है और ये ओ एच इसमें से जुड़ा हुआ है। तो सामने वाले कार्बन में सी एल एच और सी एच थ्री ये तीन समूह जुड़े हुए हैं और पिछले वाले कार्बन में H H and O H ये तीन है और आपस में एक दूसरे से ये वाला बिंदु से दिखाया गया कार्बन और ये बड़ा वाला कार्बन आपस में एक दूसरे से सिग्मा बंध के द्वारा बंधे हुए हैं। अब हम अगर देखें कि तो इस वाले कार्बन पे ये दोनों हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं तो एक ही होने चाहिए, सी एच टू एक ही संकेत देने चाहिए क्योंकि एक ही प्रकार के हैं, ऐसा नहीं है। तो आ, सबसे पहले हम देख लें कि कितने अलग-अलग प्रकार के संकेत हम इसमें आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं। देखिए एक सी एच थ्री, ये हमें समझ में आ रहा है कि सी एच थ्री हाइड्रोजन का जो रासायनिक गुण होगा वो इस वाले हाइड्रोजन के रासायनिक गुण से अलग होगा। उसी प्रकार से इन दोनों सी एच टू का जो रासायनिक गुण होगा वो इस एच, इस सी एच थ्री के एच और इस ओ एच के हाइड्रोजन से अलग-अलग होगा, तो ये दोनों अलग संकेत प्रदान करेंगे। <clears throat> लेकिन आप देखिए इतना तो हम आइडेंटिफाई कर ही पा रहे हैं कि ये एक संकेत देगा, ये एक संकेत देगा, ये एक संकेत देगा, ये दोनों एक दूसरे से भिन्न कैसे हुए उसको तो हम देखते हैं। उसको समझने के लिए हम आ, ये इस न्यूमैन प्रोजेक्शन फॉर्मूले को देखते हैं, उसके स्टैगर्ड संरूपण को, अंतरित संरूपण को हमने यहाँ पर प्रदर्शित किया हुआ है ताकि बेहतर इसको सम, समझ सकें। देखिए जो नीले रंग का हाइड्रोजन है जो इस सी एच टू का एक हिस्सा है, सी एच टू के हाइड्रोजन का एक पार्ट है ये हाइड्रोजन, सी एच टू का दूसरा पार्ट है ये वाला हाइड्रोजन। अब आप देखिए कि ये जो हाइड्रोजन है जो नीले रंग से दिखाया गया है वो हाइड्रोजन, वो क्लोरो ग्रुप और सी एच थ्री के बीच में से निकलता हुआ है, यानी इसके निकटवर्ती समूह जो है वो एक मिथाइल ग्रुप है और एक क्लोरो ग्रुप है। उसी प्रकार से ये वाला जो हाइड्रोजन है उसका निकटवर्ती समूह क्लोरो है और एक ये हाइड्रोजन है, तो इन दोनों के पास से ये होकर गुजरता है। इसीलिए इसको जो अपने आसपास त्रिविम रसायन का जो महसूस करना पड़ेगा और जो इसको अपने आसपास जो त्रिविम रसायन, त्रिविम बाधा जो महसूस करनी पड़ेगी, ये दोनों एक दूसरे से डिफरेंट होंगे। इसके आसपास जो, इस हाइड्रोजन के आसपास जो इलेक्ट्रॉन का घनत्व होगा और इस वाले हाइड्रोजन के आसपास का जो इलेक्ट्रॉन का घनत्व होगा वो एक दूसरे से भिन्न होगा, क्योंकि ये समूह एक दूसरे से अलग हैं। ये सी एल और सी एच थ्री से घिरा हुआ है और ये घिरा हुआ है सी एल और एच से, इसलिए ये सं, ये हाइड्रोजन और ये हाइड्रोजन एन एम आर अलग अलग एन एम आर संकेत प्रदान करेंगे। तो कुल मिला के देखिए कि ये जो है एच और ये वाला एच, ये एक दूसरे से भिन्न इसलिए हैं, यानी ये एच और ये एच एक दूसरे से भिन्न इसलिए हैं क्योंकि इनके निकटवर्ती समूह अलग अलग हैं। इस हाइड्रोजन का निकटवर्ती समूह OH और H है, इस हाइड्रोजन का निकटवर्ती समूह Cl और H है, तो इसीलिए ये इसका वातावरण, इसके आसपास का इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक वातावरण एनवायरनमेंट एक दूसरे से अलग होगा, एनएमआर संकेत इसका अलग आएगा। उसी प्रकार से नीले वाला हाइड्रोजन और लाल वाला हाइड्रोजन एक ही कार्बन से जुड़े होने के बावजूद अलग अलग NMR संकेत इसलिए प्रदान करेंगे क्योंकि उनका भी अलग अलग स्टीरियो केमिस्ट्री और अलग अलग प्रकार के नेबर्स हैं। एक में Cl और CH3 है, दूसरे में Cl और H है। तो कुल मिला के जो ये हम मॉलिक्यूल हम अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं वो पांच NMR संकेत प्रदान करेगा। कौन कौन से गिन लेते हैं। ये hydrogen one two three four and five। मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। ये कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए भी इम्पॉर्टेंट है इस चीज़ को समझना। जब आप किसी मॉलिक्यूल को, इस प्रकार के मॉलिक्यूल को देखते हैं, आ, उसका NMR संकेत निकालने को कहा जाता है। यदि नीचे लिखे हुए ऑप्शंस में से वो ऑप्शन आपको चुनना है तो उससे पहले आप उसका न्यूमैन प्रोजेक्शन फार्मूला बना के ज़रूर देखें और ये पता करें कि वो एक दूसरे से प्रोटॉन्स अलग हैं या नहीं है। उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपके क्वेरी कुछ रहती है, क्वेश्चन कुछ रहता है तो मुझे आप पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you.